अब इस लेक्चर के अंदर हम कोडिंग के थ्रू देखेंगे कि आप डिफरेंट किस्म के जो बूस्टिंग और बैगिंग के एल्गोरिथम्स हैं वो कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और हम एक्यूरेसी को भी कंपेयर करेंगे कि बैगिंग और बूस्टिंग में कौन-कौन से ऐसे एल्गोरिथम हैं जो अच्छा परफॉर्म करते हैं as compare to individual model. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स डू दिस. कैसे करना है जी हमने काम? सिंपल है, बहुत सिंपल है। ये स्क्रीन आपके सामने आ गई है। हम अब जाएंगे, सबसे पहले तो आपको एक बात बता दूं कि हमारा सारे का सारा कोर्स डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, छः माह का ये कोर्स है और हमने डे वन से तकरीबन डे एटी वन तक सारे का सारा यहाँ पे अपलोड किया है। डे एटी थ्री है आज हमारे इस कोर्स का। और अगर आप machine learning को अच्छे से सीखना चाहते हैं और सिर्फ machine learning नहीं बाकी चीज़ें भी सीखना चाहते हैं, स्टैटिस्टिक्स और data science, then you can actually, uh, go and join this course, ठीक है। अब मैं कोडिंग पे जाता हूँ, यहाँ पे अपना वी एस कोड ओपन करता हूँ। वी एस कोड जनाबे वाला ओपन हो गया यहाँ पे, ठीक है। और हमारे पास जो वी एस कोड के अंदर random forest के बाद सोलहवां जो नोटबुक है, सोलहवीं notebook sixteen underscore boosting dot I P Y N B. तो यहाँ पे इस नोटबुक के अंदर हम काम करेंगे। अपना कर्नल साहब हम सेलेक्ट करते हैं, python एम एल का कर्नल हमने सेलेक्ट कर लिया। एक बात याद रखिएगा कि जब हम बूस्टिंग के ऊपर काम करेंगे, we need to install simply, यहीं पे मैं इंस्टॉल करता हूँ पिप इंस्टॉल xgboost। ये लाइब्रेरी हमें इंस्टॉल करनी होगी। माइनस क्यू मैं लिखता हूँ, रीज़न ये है कि माइनस क्यू से क्वाइटली इंस्टॉल हो जाएगी, ठीक है। सो सबसे पहले तो आपको xgboost की लाइब्रेरी जो है इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा एंड, uh, इसके लिए आप ये इनलाइन कमांड यूज़ करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं अपने कर्नल साहब के अंदर। जैसे ही आपके पास इंस्टॉल हो रही है, meanwhile we will, uh, import libraries, import libraries, और लाइब्रेरीज इंपोर्ट करने के लिए हम करेंगे इंपोर्ट पांडास एज पी डी, ताकि बाकी चीज़ें जो हैं वो हम साथ साथ करते जाएं। Import pandas as pd, import numpy as np, import matplotlib dot pyplot as plt, ठीक है, and then import seaborn as sns। फिर हम करेंगे import xgboost as xgb, ठीक है। सो ये हमारे पास xgb के तरीके से आ गया, लेकिन हम ये भी कर सकते हैं from xgboost import xgboost classifier, ठीक है। तो हम क्लासिफिकेशन की एग्जांपल देखेंगे ताकि हमें क्लियर हो जाए और रिग्रेशन की फिर प्रॉब्लम आप सॉल्व करेंगे। From sklearn मॉडल सिलेक्शन में ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हमने कर लिया। एस के लर्न में हम एक्यूरेसी का मैट्रिक्स देखेंगे, क्लासिफिकेशन और कन्फ्यूजन जो मैट्रिक्स हैं वो देखेंगे। हम प्री प्रोसेस करने के लिए स्टैंडर्ड स्केलर की बजाय मैं यहाँ पे लेबल इनकोडर को लेके आऊँगा, क्योंकि हमने डेटा को इनकोड भी करना होता है। And then from S K learn dot tree में से मैं निकालूंगा decision tree classifier, import decision tree classifier, और हम random forest क्लासीफायर भी करेंगे। सो ये तीन क्लासीफायर हमने कर लिए, राइट। तीन क्लासीफायर हैं जी हमारे, decision tree, random forest and XGBoost classifier. मतलब ये है कि हम सिंगल ट्री को यूज़ करेंगे, फिर बैगिंग का तरीका इस्तेमाल करेंगे, फिर बूस्टिंग का, और हम देखेंगे कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है ऑन डिफरेंट डेटा सेट, ठीक है। और ये यहाँ से हम डेटा सेट लेके आएंगे and then we will do these task. ये सारी की सारी नोटबुक एट द एंड आपको मिल भी जाएगी। So for now you can actually understand. By the way, जो कोर्स है वो हमारा टोटली फ्री है, you don't need to pay anything, everything is free and funded by us. So सिर्फ दुआ कीजिएगा, अ, क्योंकि ये मैं अपने वालिद साहब की, अ, जो खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए, उस ड्रीम को पूरा करने के लिए ये काम कर रहा हूँ। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में जगह दे। मैं सिर्फ इस वजह से ये कोर्स सारे के सारा फ्री जो है वो आपके सामने आ रहा है। ओके, तो मैंने लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली। अब हम लेते हैं जी इंपोर्ट द डेटा। सिंपल कोई भी एक डेटा सेट हम ले लेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे D F is equal to, uh, S N S dot load data set, मैं सिंपल छोटा सा डेटा सेट लूँगा ताकि हमारा काम जो है वो ईजीली, uh, हमारे सामने हो जाए। मैं आयरस का डेटा सेट लेता हूँ, ठीक है। और आयरस का डेटा सेट अगर आपको मैं दिखाऊं so it looks like this. Species को हम क्लासीफाई करेंगे, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है, और साथ में हम ये चार वैल्यूज़ के बेस पे करेंगे, यानी कि चारों न्यूमेरिक है, हमें इनकोडिंग की ज़रूरत नहीं है, इनकी बेस पे हम स्पीशीज़ को क्लासीफाई करने वाले हैं। So if you see import the data, हमने इंपोर्ट कर लिया और इसको क्लासिफिकेशन के अंदर ले गए, राइट। आ, ये हमने डेटा जो है यहाँ पे आ गया, डी एफ हमारे पास आ गया। इंपोर्ट द डेटा करने के बाद हम डेटा को एक दफ़ा प्लॉट करके देख लेते हैं। एस एन एस, बल्कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ plot the data as scatter plot. Scatter plot हम ड्रॉ करते हैं, किसी भी दो चीज़ों का हम ड्रॉ कर लेते हैं और उसकी बेस में हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास डेटा किस तरीके से दिखता है। I am just doing this to show you कि हमारे पास कलर कैसे आते हैं। ये जी हमारे पास तीन स्पीशीज़ हैं, सेटोसा, वर्सिकुलर और वर्जिनिका। आयरस का डेटा सेट है। आयरस का डेटा सेट अगर किसी को नहीं पता तो अगर आप गूगल में यहाँ पे आयरस डेटा सेट लिखेंगे तो आपके पास गूगल के अंदर आयरस डेटा सेट जो है वो ओपन हो जाएगा, which you can look here. Images पे जाके आपके पास ये आयरस के फूल हैं, जिनकी पेटल और सेपल की बेस पे लेंथ और मोटाई, यानी कि ये जो है सेपल है, ये जो चीज़ है, ठीक है, और ये इनकी पेटल है। सेपल और पेटल की बेस पे इनकी मोटाई और इनकी लेंथ की बेस पे ये डेटा को क्लासीफाई करता है इनटू तीन varieties, versicolor, setosa and virginica. So setosa जो इस तरह की है, वर्सिकुलर इस तरह की है और वर्जिनिका इस तरह की है। So we are using this data set just to classify if we know the, uh, the other data set. So by the way ये हमारे पास इस तरीके से प्लॉट हो गया। प्लॉट करने के बाद split the data into X and Y. हम एक्स और वाई यानी कि फीचर और टारगेट जो है यहाँ पे लेंगे। हमारे पास स्पीशीज़ को हमने क्लासीफाई करना है, हमने कर लिया। अब हम डेटा को ट्रेन एंड टेस्ट स्प्लिट करेंगे 80-20 की बेस पे, वो भी हमने कर लिया। इसके बाद हम, अ, जो टारगेट वेरिएबल है इसको इनकोड भी कर सकते हैं। अगर हम इनकोड नहीं करते तो I think it will work fine, so we don't need to do for now. ये हमने डेटा ट्रेन टेस्ट स्प्लिट भी कर लिया। अब हम करेंगे train the decision tree. Decision tree classifier को हम यहाँ पे ट्रेन करते हैं और उसके लिए आप डी टी लिख देंगे। ये हमारा क्लासीफायर आ गया, तो डी टी यानी कि Decision Tree ये हमारा मॉडल है, इसको हमने यहाँ पे बुलाया, इसको हमने ट्रेन किया। ट्रेन करने के बाद हम इस पर प्रेडिक्ट भी करते हैं, वाई अंडरस्कोर वाई अंडरस्कोर, बल्कि यहाँ पे प्रेडिक्ट भी करते हैं Y underscore D T predict X test, और यहाँ पे प्रिंट करेंगे हम इसके मैट्रिक्स, प्रिंट द मैट्रिक्स। तो प्रिंट यहाँ पे हम, अ, एक्यूरेसी स्कोर भी कर सकते हैं प्रिंट, और जनाब हमारा जो है कंफ्यूजन मैट्रिक्स भी, and then we can also print the classification report, ठीक है। बट I would suggest कि हम प्रिसीजन और रिकॉल स्कोर वगैरह भी यहाँ पे ले आएँ ताकि हमें सही पता लगे। तो मैं यहाँ पे एक्यूरेसी स्कोर, प्रिसीजन स्कोर और recall score, F one score, ये मैं कुछ मैट्रिक्स ले आया हूँ यहाँ पे जो हमने कल पढ़े थे। तो एफ वन स्कोर तक हम इसको इंपोर्ट करते हैं। मैंने इसको दोबारा से रन किया, डेटा को दोबारा से बुलाया ताकि मेरे पास सारे का सारा काम दोबारा से हो जाए, और यहाँ पे एक्यूरेसी स्कोर आ गया, यहाँ पे हम करेंगे प्रिसीजन स्कोर, और यहाँ पे हमारे पास आ गया रिकॉल स्कोर, और यहाँ पे एंड पे आ जाएगा एफ वन स्कोर। ये चार मैट्रिक्स हमने कर लिए डी टी के, यानी कि Decision Tree के चार मैट्रिक्स हो गए। और यहाँ पे हम इसको रन करेंगे तो it will work with like this. तो ये हमारा मॉडल ट्रेन होके एक्यूरेसी स्कोर आ गया, प्रिसीजन स्कोर आ गया, रिकॉल स्कोर आ गया और एफ वन स्कोर आ गया। अब हम करते हैं train the random forest model.
तो आर एफ यहाँ पे हम करेंगे, random forest क्लासीफायर आ गया। अब ये जो है बेसिकली हमारे पास बैगिंग का एल्गोरिथम है, ठीक है। सो बैगिंग के एल्गोरिथम को हम इस तरीके से ट्रेन करेंगे, क्योंकि मैं गिटहब को पायलट यूज़ कर रहा हूँ। So everything will work similar fashion के अंदर जो मैंने पहले यूज़ की है, ठीक है। प्रिसीजन स्कोर हो गया, रिकॉल स्कोर हो गया और यहाँ पे एफ वन स्कोर हो गया। सो decision tree क्लासीफायर यहाँ पे पहला था हमारा। अब यहाँ पे मैं एक और कमांड ऐड करता हूँ परसेंट परसेंट टाइम की। ये एक मैजिक कमांड है, जब मैं इसे रन करूँगा ना तो ये मुझे नीचे टाइम भी देगा। तो इसका वॉल टाइम जो टोटल है वो चौदह इशारिया एक मिली सेकेंड है। अब इसके ऊपर भी मैं टाइम लगाता हूँ कमांड, ताकि मेरे पास टाइम भी आए हर एक एल्गोरिथम का, क्योंकि हमने बोला है कि एक चीज़ ज़्यादा टाइम लेती है, एक कम लेती है। सो मैंने इसको भी रन किया, ये हमारे पास दो सौ सत्रह मिली सेकेंड के अंदर आ गया। अब अगला लेके आते हैं मॉडल, बैगिंग बूस्टिंग का एल्गोरिथम जो है हम ट्रेन करेंगे xgBoost मॉडल को। xgBoost फिट प्रेडिक्शन भी आ जाएगी, एंड here हमारे पास आ गई जनाब प्रेडिक्शन, ये आ गया accuracy score, precision score, recall score, F one score भी आ जाएगा, एंड here we go. अब हमारे पास इसकी एरर क्या आ रही है, invalid class inferred from U values of Y, expected zero one two. अब आपको समझ आई होगी कि xgBoost जो है ये कहता है कि हमें कोडेड वैल्यूज़ दो, यानी कि कोडिंग इनकोडिंग ज़रूरी है। पहलों के लिए ज़रूरी नहीं थी, xgBoost के लिए इनकोडिंग ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इनकोड द टारगेट वेरिएबल, और इसको लेबल इनकोडर को यूज़ करके हम टारगेट वेरिएबल को यहाँ पे फिर ट्रांसफॉर्म करके वाई कर देते हैं। अब मैं दोबारा से इसे रन करता हूँ सभी को, ये मैंने सारे रन कर दिए, ये भी चल पड़ा हमारे पास। अब इसका भी टाइम स्टैम्प मैं यहाँ पे लगाता हूँ, टाइम, ये मैजिक कमांड है, मैजिक कमांड्स को ज़रूर देखिएगा। अब हमारे पास कुछ इस तरीके से तीनों का डेटा आ गया। ये एक सौ नौ मिली सेकेंड में चला है, ये हमारे पास दो सौ पंद्रह मिली सेकेंड के अंदर चला है, और ये हमारे पास सत्रह मिली सेकेंड में। तो सत्रह मिली सेकेंड, दो सौ पंद्रह और एक सौ नौ, इसका मतलब है हमारे पास बूस्टिंग क्लासीफायर जो है वो ठीक चला है और बाकी हमारे पास डिफरेंट किस्म की वैल्यूज़ के साथ चले, क्योंकि हमने इन्हें डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे यूज़ किया है। पहली बात तो ये डेटा सेट बहुत छोटा है, इस वजह से ये क्लासीफायर हमारे पास इस तरीके से चल पड़े हैं। अब हम क्या करते हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि make a bar plot showing each of the matrix with respect to the model. अब मैं हर एक मॉडल की बेस पे एक बार प्लॉट बनाता हूँ जो मुझे क्या करेगा, ये बताएगा कि जनाब आपका जो मॉडल है उसकी एक्यूरेसी क्या आई है, फ़लाँ की एक्यूरेसी क्या आई है, फ़लाँ की एक्यूरेसी क्या आई है। So we will see that. मैं आपको पावर ऑफ गिटहब कोपायलट भी यहाँ पे इस वजह से साथ साथ दिखा रहा होता हूँ कि ये कोडिंग तो आपको मिल जाएगी बिकॉज हमने बेसिक कोडिंग की हुई है इन लाइब्रेरीज़ की। I am just telling you कि आप सिर्फ डिफरेंट किस्म की लिस्ट जो हैं इससे गुजारते हैं, then everything is working automatically. I am not even coding as well, ठीक है। So it's totally up to you कि आप किस तरीके से उसे यूज़ करते हैं। ये मैं इसको काम करने दे रहा हूँ, अगर ये थोड़ा सा भी गलत काम करे then I will highlight the value. अब आप चेक करें कि यहाँ पे size of the bars it's very big, तो बारह बाई छः का ये साइज़ है, मैं इसको बारह बाई दस कर देता हूँ क्योंकि मुझे कोडिंग का पता है। अभी भी हमारे पास जो है जनाब इसका साइज़ काफ़ी जो है वो, अ, फिगर साइज़ जो है बहुत बड़ा है। सो मैं इसको अगर टाइट लेआउट को कट करता हूँ, अभी भी फिगर साइज़ बड़ा है, तो मैं इसको दस बाय चार अगर करूँ, सो अभी भी ये बड़ा साइज़ है। सो एक चार एक सब प्लॉट्स, एक चार दो, एक चार तीन, एक चार, ओके। अगर मैं फिगर साइज़ को यहाँ से निकालता हूँ तो ये इस तरीके से आ रहा है, इसको ऐड करते हैं, ये और भी छोटा हो गया। Right now it looks fine. अब अगर आप गौर करें तो ये हमारा decision tree एल्गोरिथम है और इसके सारे स्कोर हैं, random forest के सारे स्कोर हैं और xgBoost के सारे स्कोर हैं। अगर आप गौर से देखें तो कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं आया। क्यों? क्योंकि वैल्यूज़ जो हैं हमारे पास, अगर आप गौर करें, एक्यूरेसी इसकी पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स है, ये भी पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स है, ये भी पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स है, ये भी पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स है। यहाँ पे भी वही चीज़ है, यहाँ पे भी वही चीज़ है, यहाँ पे भी वही चीज़ है और यहाँ पे भी वही चीज़ है। तो इतना फ़र्क नहीं है, वी कैन सी दैट, क्योंकि डेटा बहुत छोटा है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा छोटा डेटा है। अगर मैं आपको डेटा की वैल्यू दिखाऊं तो डी एफ डॉट शेप की अगर बात करें सो एक सौ पचास रोज़ है, विच इज़ वेरी स्मॉल, और ट्रेनिंग के लिए और टेस्टिंग के लिए बहुत छोटा डेटा सेट था। अब आपको बड़े डेटा सेट पे यही काम करके दिखाते हैं। आयरस से बजाय मैं यहाँ पे डायमंड का डेटा लेता हूँ, डायमंड का डेटा लेता हूँ और डायमंड के डेटा को डी एफ डॉट हेड करके हम देखते हैं। दिस इज़ आवर डायमंड का डेटा सेट और इस पे टाइम भी ज़्यादा लगेगा क्योंकि ये चौवन हज़ार रोज़ के करीब है। लेट मी सी कि अगर हमारे पास ये डेटा सेट आता है डायमंड, वरना कोई और बड़े डेटा सेट पे भी हम इसको काम कर सकते हैं। जितनी देर तक ये डेटा आ रहा है, हम किसी बड़े डेटा सेट पे जब काम करते हैं ऑब्वियसली हमारा डेटा सेट जो है वो अच्छा खासा होना चाहिए। जैसे अभी मैंने डी एफ को यहाँ पे लिया, अब चेक करें तिरपन हज़ार नौ सौ चालीस रोज़ हैं, तिरपन हज़ार रोज़ हैं, तिरपन हज़ार, और डेटा सेट कुछ इस तरीके से दिखता है। अब ये चेक करें, carat cut colour clarity depth table price X Y Z, ये डायमंड का डेटा सेट है। हम क्या करेंगे, इसको क्लासिफिकेशन के थ्रू चेक करेंगे, यानी कि कट को प्रेडिक्ट करेंगे कि बाकी वैल्यूज़ के बेस पे डायमंड का कट क्या है। कैरेट, कलर, क्लैरिटी, डेप्थ वगैरह ये सारे हम एक्स वाई के अंदर, एक्स के अंदर दे देंगे। सो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक्स वाई के अंदर अपना अगर डेटा करूँ, so it will be, it would be simply X is equal to cut को हम नीचे ले आते हैं और डी एफ कट यहाँ पे कर दिया, और यहाँ पे ऑब्वियसली हमें जो डेटा है इसको लेबल इनकोड भी करना पड़ेगा, तो उसके लिए एल ई ट्रांसफॉर्म वाई की बजाय wait encode the input variables. Input variables को हम यहाँ पे लेबल इनकोड करते हैं और इसको फॉर लूप के थ्रू भी कर सकते हैं, और ये भी तरीकाकार होता है। कलर को हमने कर दिया, क्लैरिटी को कर दिया और डेप्थ को कर दिया। लेट मी सी हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें, डेप्थ ऑलरेडी है, कलर और क्लैरिटी हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं जो हमारे पास कोडिंग नहीं, अ, जिनको न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट करना है। सो मैंने ये कलर एंड क्लैरिटी को कर दिया। Now we will split the data into train and test split, 80-20 की रेशो पे मैं इसको रन करता हूँ, our data is split. अब आप देखेंगे कि वही सारे एल्गोरिथम हैं और इनका टाइम स्पैन देखिएगा कितना कितना लगता है। मैं सारे के सारे को दोबारा से रन करता हूँ, यानी कि जहाँ पे मैंने डेटा स्प्लिट किया इसके नीचे वाले सारे के सारे सेल मैंने दोबारा रन कर दिए। ये चेक करें जी, एक इशारिया सतानवे सेकेंड ये अभी भी चल रहा है क्योंकि random forest क्लासीफायर है, तिरपन हज़ार रोज़ हैं तो इसको टाइम लगेगा, ठीक है। फिर इसके बाद जब आपका अगला एल्गोरिथम चलेगा उसको भी टाइम लगेगा, और टाइम लगने के बाद जब आपके पास एंड एल्गोरिथम आएगा उसको भी टाइम लगेगा। अब आपने एक चीज़ देखी कि सिर्फ मैंने डेटा चेंज किया, एल्गोरिथम वैसे के वैसे ही है, right. So it, it works that way. यहाँ पे सत्तर फीसद एक्यूरेसी आई है, प्रिसीजन स्कोर पॉइंट सेवन जीरो है, फिर आगे भी पॉइंट सेवन जीरो, रिकॉल भी, एफ वन स्कोर भी इतना है और टोटल टाइम इतना आया, और random forest अभी भी चल रहा है। सो जस्ट इमेजिन अगर आपका डेटा बड़ा हो जाए तो then you can actually work on these kind of algorithms like this. Diamonds का डेटा सेट जो है इस पर आप काम कर सकते हैं। सो अब आपका टास्क ये है कि आपने इन एल्गोरिथम्स को रन करना है, और रन करने के बाद ऑब्वियसली अगर आपका सिस्टम हेल्दी नहीं है, हल्का है सिस्टम या उसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है, then you have to see the accuracy. Accuracy की बेस पे आपने अपने डेटा को देखना है, प्रिसीजन स्कोर की बेस पे देखना है, रिकॉल स्कोर देखना है और एफ वन स्कोर।
और आपने इन तीन मॉडल्स में से बेस्ट मॉडल चूज़ करना है और बताना है कि ये बेस्ट मॉडल क्यों है, क्योंकि आपने मैट्रिक्स मेरे से सीखे, चारों के चारों मैट्रिक्स की बेस पे कौन सा एल्गोरिथम सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रहा है ये आपने बताना है। That is your task. Obviously आपको टाइम अच्छा खासा लगेगा, ठीक है। सो इस वजह से आपको पता होना चाहिए कि आपका डेटा जो है वो किस तरीके से काम कर रहा है। और ज़ाहिर बात है यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जो मैंने एक्स को यहाँ पे इनकोड किया है ना, random forest ने कह दिया कि हमें एक्स के साथ वाई को भी जो है वो इनकोड करना पड़ेगा। सो हम यहाँ पे y into cut is equal to, हमें इसको भी इनकोड करना पड़ेगा ताकि हमारा एल्गोरिथम सही से काम करे। लेट मी सी क्या मसला है जी इसका। तो मैं दोबारा से ये सारे सेल चलाता हूँ ऊपर वाले ताकि हमारे पास डेटा जो है वो आ जाए। ये हमारे पास डेटा आ गया, शेप भी चल पड़ी। यहाँ पे y cut L E dot fit transform cut is not working, क्योंकि डेटा सेट बड़ा है इस वजह से टाइम भी इसे ज़्यादा लगेगा। जो एरर है हमारे पास ये किस चीज़ की एरर आ रही है, लेट मी सी। यहाँ तक ठीक चल रहा है, I see now it's fine. So अब हम इस एल्गोरिथम को रन करते हैं, decision tree को। It run in it ran in 1.68। Random forest classifier को रन करते हैं, it will take some time, और फिर इसको रन करेंगे इसके बाद। सो ये हमारे पास इनकी आउटपुट्स आ जाएगी, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि xgBoost के अंदर जब आपने इनकोडिंग करनी है तो आपको टारगेट वेरिएबल की भी करनी पड़ेगी because it works in that way. अब एक चीज़ आपको बता देता हूँ, xgBoost क्लासीफायर जो है या रिग्रेसर जो है ये आपका जीपीयू भी यूज़ कर सकता है। साइकिट लर्न के अंदर आपका जीपीयू जो है वो आप यूज़ नहीं कर सकते, xgBoost जो है वो कर सकता है, जिससे क्या होगा आपकी स्पीड में और भी इजाफा होता है। ये नोटबुक अभी मैं अपलोड कर दूंगा, आपने accuracy score, precision score, recall score और बाकी स्कोर्स को रन करके खुद से देखना है और फिर आपने अंदाज़ा लगाना है कि कौन सा बेस्ट मॉडल है। अगर आपको लगता है कि बेस्ट मॉडल आप ऐसे निकाल के एक फॉर लूप भी लगा सकते हैं, it's up to you, but we just need to compare different models. यहाँ तक होपफुली आपको समझ आ गई होगी। और मेरे पास मीन वाइल रिजल्ट भी आ गया। हमारे पास 51 सेकंड लगे हैं random forest पे और 1.68 सेकंड लगे थे Decision Tree पे। Decision Tree की एक्यूरेसी है seven one point seven one point seven one point seven one point seven one. अगर हम random forest की बात करें point seven eight point seven eight point seven eight point seven eight, ठीक है। सो ये अगर 50 सेकंड ज़्यादा चला है तो 7% accuracy, 7% precision, 7% recall and 7% F one score जो इंक्रीज़ किया है, या इसको 8% भी बोल सकते हैं राउंड ऑफ करके। सो जस्ट इमेजिन कि एक ट्री चला है इतनी देर और ये random forest of different trees चले हैं 51 सेकंड और आपके पास ये रिजल्ट आया। और xgBoost की अगर हम बात करें, इसने 2% और भी एक्यूरेसी बढ़ा दी है। So you can have an idea point eight, point eight, point eight, point eight. So इसका मतलब ये हुआ xgBoost और भी अच्छा काम किया है, random forest अच्छा काम किया है as compare to decision tree, लेकिन हमारे पास जो मॉडल जीता है वो है xgBoost। अब अगर हम प्लॉट करके देखें, यहाँ पे आपको कोई ख़ास फ़र्क नहीं नज़र आएगा। रीज़न क्या है? क्योंकि सभी की एक्यूरेसी जो है वो सिर्फ पॉइंट्स में फ़र्क आ रहा है। So you need to write a for loop जहाँ पे आप बेस्ट मॉडल को सिलेक्ट कर सकें, राइट जी। अब इसके अलावा भी यहाँ पे चेंजेस हो सकती हैं कि आप random forest के अंदर यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रीज़ बताएं, या इस, इस अगर आप इस फंक्शन के ऊपर आएँ जो random forest क्लासीफायर, सॉरी ये क्लास है, अगर इसके ऊपर अपना कर्सर लेके आते हैं तो इट विल शो यू कि इस क्लास के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, या आप यहाँ पे हाइपर पैरामीटर्स को भी लिख सकते हैं, which are our next topic. ये xgBoost हमने देख लिया, random forest देख लिया और Decision Tree के साथ फ़र्क देख लिया। कल इंशाल्लाह जो है वो हम नेक्स्ट क्लासेस के अंदर ये देखेंगे कि किस तरीके से हमारे अडेप्टिव बूस्टिंग टेक्निक चलती है, लाइट जी बी एम कैसे चलता है, कैट बूस्ट कैसे चलता है और बूस्टिंग के बाकी एल्गोरिथम आपके सामने आएंगे। यहाँ तक के लिए इतना ही। नोटबुक अभी मैं फेच कर देता हूँ, आप गिटहब की रेपोजिटरी पे जाके ले सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अपना ख्याल रखें, keep learning, keep working hard, like share and subscribe the channel. और अगर डिस्क्रिप्शन के अंदर आप गौर करेंगे तो आपको सारे के सारे कोर्स के टोटल लिंक्स जो हैं फ्री में अवेलेबल होंगे। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।